नमस्ते दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल एड्यू पोल्टल हब में आज हम बात करने वाले है आधरकाड के बारे में आधरकाड आज के समय में सबसे जरूरी दस्तावेज में से एक है दोस्तों ये एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर है जो हर एक भारति नागरिक के लिए महत्वपूर्ण है तो चलिए आज जानते हैं आधरकाड के लिए स्टेप बाई स्टेप आवेदन कैसे करें तो चलिए इस खास वीडियो को शुरू करते हैं और हां दोस्तों वीडियो में आखरी तक बने रहे जिसके कारण आपको आधरकाड अपलाए क इत्यादी दूसरा पता प्रमान पत्र जैसे की बिजलिक बिल पानी का बिल बैंक स्टेटमेंट इत्यादी तीसरा जन्मतिती प्रमान पत्र जैसे की जन्म प्रमान पत्र स्कूल सर्टिफिकेट इत्यादी Step 2. नजदी की आधर केंद्रा ढूंड़ना अगला कदम है नजदी की आधर केंद्रा ढूंड़ना आप UIDAI की वेबसाइट पर जाकर या M.Aधर एप डाउनलोड करके नजदी की आधर केंद्र की जानकरी पास अपते हैं दोस्तो Step 3. ऑनलाइन अपोईन्मेंट बुक करना अब आपको आधर अपोईन्मेंट के लिए ऑनलाइन बुकिंग करनी होगी इसके लिए UIDAI की वेबसाइट पर जाए और बुक एन अपोईन्मेंट ओप्शन पर क्लिक करें यहां अपनी जानकरी भरे और एक उपयोगत तारिक चुने Step 4. आधर केंद्र पर जाना दोस्तो जिस दिन के आपने अपोईन्मेंट बुक की है उस दिन सभी दस्तवेजों के साथ अपने निर्धरित आधर केंद्र पर पहुचे वहां आपका बायोमेट्रिक डाटा लिया जाएगा जैसे की आपके फिंगर प्रेंट्स, आई आर, आई एस स्कैन और फोटो यहां तीन चीज़े कंपलसरी है Step 5. नामंकन की रसित प्राप्त करना सभी प्रक्रियाई पूरी होने के बाद आपको एक नामंकन की रसित दी जाएगी इस रसित को संबाल कर रखे क्योंकि इसमें अपने आधर नामंकन नमबर EID होगा जिससे आप अपने आधरकार्ड की स्तिती जानने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तो स्टेप 6 आधरकार्ड प्राप्त करना आधर नामंकन के बाद आपको 90 दिनों के भीतर आधरकार्ड पोस्त द्वारा आपके घर तक पहुँच जाएगा आप UIDI के वेबसाइट पर जाकर अपने आधरकार्ड की स्तिती भी जाच कर सकते हैं दोस्तो इसके लिए चेक आधर स्टेटस पर जाए और अपना Enrollment ID दर्च करें और फिर आपको अपना आधरकार स्टेटस दिख जाएगा दोस्तो तो दोस्तो यहां थी आधरकार्ड के लिए आवेदन की पूरी प्रक्रिया हमें उमीद है यहां वीडियो आपको बहुत जादा उपयोगी साबित होगी यदि आपको कोई सवाल हो तो हमें कमेंट्स में जरूर बताए दोस्तो वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल एडिव पोर्टल हब को सब्सक्रेब करना न भूले और हाँ इस वीडियो को लाइक करे अपने दोस्तों के साथ शेयर करे और नीचे दिये गए बेल आइकन को जरूर प्रेस करे जिसके कारण नए नए भरती की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुचे धन्यवाद